हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने fried arbi ki sabji बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। इसे हम लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं और अगर कहीं घूमने जा रहे हैं तो इसे रख के ले जा सकते हैं। लंच में, डिनर में, पूरी, पराठा, रोटी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में सभी तरह से बहुत अच्छी लगती है। इन अरबियों को मैंने उबाल लिया है दो सीटी आने तक। अब हम इन सब अरबियों को छील लेंगे, एक एक करके सब अरबियों को। सभी अरबियों को इसी तरह से छीलकर दो पीसों में कट कर लेंगे। अब ये सारी अरबियाँ छिल गई हैं। अब हम इन्हें दो दो पीसों में कट करेंगे, लंबा लंबा। बीच में से मैंने दो पार्टों में इन्हें कट कर दिया है। अब ये सारी अरबियाँ हमारी कट हो गई हैं। अब मैं इन्हें फ्राई करूँगी। मैं ये घी में कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो इसे ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। ऑयल, ऑलिव ऑयल किसी भी चीज़ में फ्राई कर सकते हैं। किसी भी त्यौहार पर बना सकते हैं या कभी भी बना सकते हैं। अगर कहीं घूमने के लिए जा रहे हैं तो पूरी के साथ इसे रख के ले जा सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और ये ख़राब भी बहुत देर से होती है, जल्दी ख़राब भी नहीं होती है। अब इसे अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इसे हम रोटी, पराठा, पूरी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। अब इनका कलर चेंज होने लगा है। अब ये काफ़ी क्रिस्पी हो गई हैं और गोल्डन भी हो गई हैं। इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। बाकी की बची हुई को भी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। सारी अरबियाँ इसी तरह से फ्राई करनी है गोल्डन होने तक। अब दूसरी बार की भी हमारी अरबियाँ फ्राई हो गई हैं, इन्हें भी हम बाहर निकालेंगे। अब ये सारी अरबियाँ मैंने बाहर निकाल ली हैं। अब हम कढ़ाई का सारा घी निकाल देंगे। अब हम दूसरी कढ़ाई लेंगे, उसमें हम एक चम्मच घी डालकर इसमें एक पिंच हींग पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच अजवाइन, सूखा धनिया, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, नमक, कोई भी मसाला अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो हरी मिर्च बारीक कट की हुई और इसके साथ ही हम जो हमने अरबी फ्राई की थी इन्हें डाल देंगे और अलट पलट करते हुए इन्हें हम भून लेंगे। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए इसी तरह से अलट पलट करते हुए भून लेंगे मसालों के साथ। जितना ज़्यादा भूनेंगे उतनी ही ज़्यादा ये क्रिस्पी रहेंगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अब इसे भूनते हुए तीन चार मिनट हो गई हैं। तीन चार मिनट के बाद हम इसमें गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे और दो तीन मिनट तक और भूनेंगे। अमचूर पाउडर की जगह लेमन जूस भी डाल सकते हैं। गरम मसाला और अमचूर पाउडर डालने के बाद मैंने दो तीन मिनट तक और भुना है। अब लास्ट में हम ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे इसके ऊपर, जब ये बहुत अच्छे से भुन जाएगी। अब ये हमारी चटपटी मसालेदार फ्राइड अरबी बनकर तैयार हो गई हैं। इसे हम रोटी, पराठा, पूरी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं या कहीं घूमने जा रहे हैं तो उसमें भी हम इसे पैक करके ले जा सकते हैं। Thank you.